Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas three one tech में। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि 1 फरवरी 2023 से YouTube shorts monetization शुरू हो गया है और अब आपकी शॉर्ट्स पे भी एड्स आएंगे और उससे आप अर्निंग कर पाएंगे। तो यहाँ पे काफ़ी सारे क्रिएटर्स के मन में एक क्वेश्चन आ रहा है कि सर हमारी इससे अर्निंग कितनी होगी, हम कितनी कमाई अपनी शॉर्ट वीडियो से कर पाएंगे, और अगर हम इसमें कोई म्यूज़िक यूज़ करते हैं तो हमारी कितनी कमाई होगी, और अगर हमारी ये शॉर्ट वीडियो अदर कंट्रीज़ में, बाहर के कंट्रीज़ में देखी जाती है तो हमारी कितनी अर्निंग होगी। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको इस सारे क्वेश्चंस के आंसर मिलने वाले हैं। जो भी आपके डाउट्स हैं वो सारे क्लियर होने वाले हैं और मैं आपको बताने वाला हूं कि आपकी कितनी अर्निंग शॉर्ट वीडियोस से होने वाली है। तो फ्रेंड्स, वीडियो छोटी सी है पर बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं, तो पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि YouTube shorts monetization शुरू होने के बाद अब आपकी जो शॉर्ट वीडियो हैं उसके ऊपर एड्स आने लग जाएंगी, जब चाहे वो शॉर्ट फीड में देखी जाएं या ब्राउज फीचर में देखी जाएं, और वहां से जो भी आपकी अर्निंग होगी वो आपको मिलेगी अब एड्स के थ्रू। ठीक है, तो यहाँ पे कितनी अर्निंग होगी वो मैं आपको बता देता हूँ। आपकी 45% जो होगा, जितनी भी आप शॉर्ट्स एड्स के थ्रू कमाएंगे 45% आपको मिलेगा और यूट्यूब 55% रखेगा, मतलब 55% यूट्यूब अपने पास रखेगा और 45% आपको देगा। अब यहाँ पे बात आती है कि अगर हम कोई म्यूज़िक यूज़ करें, उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि यूट्यूब लाइब्रेरी में जब भी आप शॉर्ट बनाने जाते हैं और यूट्यूब लाइब्रेरी से कोई म्यूज़िक लेंगे, उसके लेके अगर आप शॉर्ट बनाएंगे, यूट्यूब की जो लाइब्रेरी है वहाँ पे जो भी आपके बैकग्राउंड म्यूज़िक कितने सारे दिए हुए हैं आपको भी पता है, और वहाँ से कॉपीराइट भी नहीं आता। वहाँ से लेके अगर आप यूट्यूब की लाइब्रेरी से लेके म्यूज़िक यूज़ करके शॉर्ट वीडियो बनाएंगे तो तो आपकी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आपकी एड्स भी आएगी और उसकी जितनी भी अर्निंग होगी 45% वो आपको मिलेगी। लेकिन आपको याद होगा कि मैंने क्रिएटर जो म्यूज़िक है उसके अपडेट के ऊपर भी एक वीडियो बनाई थी और उसमें मैंने आपको बताया था कि क्रिएटर म्यूज़िक भी यूट्यूब पर जल्दी आने वाला है, जिससे आप म्यूज़िक यूज़ करके अपनी वीडियो में अपनी वीडियो से अर्निंग कर सकते हैं और आपको कॉपीराइट भी नहीं मिलेगा। ऐसे वहाँ पे काफ़ी सारे म्यूज़िक ऐड हो जाएंगे यूट्यूब में। तो ये जो अपडेट है वो अभी तक इंडिया पे लॉन्च नहीं हुआ है, अदर की कंट्रीज़ में ही इसका एक्सपेरिमेंट चल रहा है। तो यहाँ पर अब दो चीज़ें हैं, अगर आप यूट्यूब की लाइब्रेरी से म्यूज़िक लेंगे, जैसे ऐड म्यूज़िक करके वहाँ से म्यूज़िक लेंगे यूट्यूब की लाइब्रेरी से, तो वहाँ से जो भी आप शॉर्ट वीडियो बनाएंगे तो उसका 10% जो है वो और कट होगा आपकी जो 45% है उसके अंदर से, क्योंकि यूट्यूब ने ये कहा है कि मैं अपने 55% में से 55% में से कुछ नहीं काटूंगा, जो तुम्हारे 45% है, 45% है, उसी में से 10% 10% और कटेगा अगर आप यूट्यूब जो म्यूज़िक है उसको यूज़ करते हैं, जैसे आप शॉर्ट बनाने जाते हैं और ऐड म्यूज़िक या ऐड साउंड का जो ऑप्शन आता है और फिर आप यूट्यूब की लाइब्रेरी से यूट्यूब के ऊपर जो सॉन्ग्स हैं, म्यूज़िक है, गाने हैं, उनको अगर आप यूज़ करेंगे तो उसका टेन परसेंट कटेगा, मतलब फोर्टी फाइव का टेन परसेंट कट के आपको मिलेगा। और अब बात आती है कि अगर आप कोई बाहर से म्यूज़िक यूज़ करते हैं, मान लीजिए आपने कोई म्यूज़िक नेट से, गूगल से डाउनलोड किया और फिर उसे आप अपने कोई किसी गाने को यूज़ करते हैं अपनी वीडियो में शॉर्ट बनाने में, तो उससे आपकी वीडियो के ऊपर क्लेम आ सकता है और आपको उससे कोई भी अर्निंग नहीं होगी, कोई भी पैसा नहीं मिलेगा। उससे जितनी भी अर्निंग होगी वो सारी उस क्लेम वाले ऑनर को जाएगी जिसका आपने गाना यूज़ किया है। तो ये तो हो गया म्यूज़िक का। मैंने आपको अच्छे से बता दिया कि अगर आप किसी और का म्यूज़िक बाहर से म्यूज़िक यूज़ करेंगे तो आपको क्या होगा, कितनी अर्निंग होगी, अगर यूट्यूब लाइब्रेरी का करेंगे तो कितनी अर्निंग होगी, सारा मैंने आपको बता दिया। अब मैं आपको बता देता हूँ कि अगर मान लीजिए आपने कोई शॉर्ट वीडियो बनाई और वो आपकी वीडियो जो है मान लीजिए अमेरिका में देखी जा रही है, तो आपको याद होगा कि यूएस टैक्स फॉर्म मैंने आपको एक वीडियो में बताया था भरने के लिए कि एडसेंस में वहाँ पे यूएस टैक्स फॉर्म भरना होता है जिसमें से पंद्रह परसेंट कटता है। तो अगर आपकी वीडियो अमेरिका में देखी जा रही है तो वहाँ से भी आपके जो 45 परसेंट है उसमें से 15 परसेंट टैक्स कटेगा। अगर आपकी वीडियो यूएस में देखी जा रही है, बेशक आपका वहाँ पे रिवेन्यू ज़्यादा बनेगा, अर्निंग ज़्यादा होगी, लेकिन 15 परसेंट फिर भी कटेगा। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको सारा प्रोसेस अच्छे से समझा दिया है कि आपकी शॉर्ट वीडियो से आपको कितनी अर्निंग होने वाली है। अगर आपको फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.